तो कैसे हैं आप लोग? Vivo V30 Pro 5G mobile में आपको कर्व्ड AMOLED punch hole display देखने को मिल रहा है, उसके साथ साथ 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा देखने को मिल रहा है और 4nm architecture में बिल्ड हुआ एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर भी देखने को मिल रहा है और भी बहुत कुछ धमाकेदार फीचर्स इस मोबाइल में आपको देखने को मिल रहा है। तो इस मोबाइल में आपको और क्या क्या एक्साइटिंग फीचर्स देखने को मिल रहा है, जानने के लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं susmita और आप देख रहे हैं susmita tech review चैनल। तो पहले ही हम जान लेते हैं कि इस मोबाइल में आपको डिस्प्ले कौन सा मिल रहा है। इस मोबाइल में आपको मिल रहा है 6.78 inch 1.5 curved AMOLED punch hole display. इसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज, इसका टच सैम्पलिंग रेट है 240 हर्ट्ज, इसका ब्राइटनेस है 2800 नीट्स। इसमें HDR10+ support करेगा। इस मोबाइल में आपको 6.78 इंच का 1.5K curved AMOLED display देखने को मिल रहा है, यानी इस डिस्प्ले का वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत ही शानदार होने वाला है। और इसके अलावा इस डिस्प्ले का लुक भी बहुत ही प्रीमियम लेवल का होगा और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, यानी रेगुलर डे यूज का काम या मल्टीटास्किंग वगैरह इस मोबाइल के साथ आप स्मूथ तरीके से कर सकते हैं। और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल रहा है, यानी इस मोबाइल के टच रिस्पॉन्स भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। यानी गेम खेलने के टाइम इस मोबाइल में आपको बहुत ही अच्छा टच रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा AMOLED display होने के साथ साथ 2800 नीट्स का ब्राइटनेस मिल रहा है, यानी इंडोर सिचुएशन के साथ साथ आउटडोर सिचुएशन में भी इस मोबाइल के विजिबिलिटी बहुत ही शानदार होने वाला है। इस मोबाइल में आपको IP54 का स्प्लैश प्रूफ डिजाइन देखने को मिल जाएगा, यानी थोड़े से पानी के छींटे या डस्ट पार्टिकल से आपके मोबाइल में उतना कोई फर्क नहीं आएगा। वजन के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल के वजन है 188 ग्राम के आसपास और इसका थिकनेस है 7.45 mm, यानी ये मोबाइल स्लिम होने के साथ साथ लाइट वेट भी होने वाला है, यानी इसका इन हैंड फीलिंग्स भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। इस मोबाइल में Android 14 operating system Funtouch OS 14 user interface के साथ देखने को मिल जाएगा। बैटरी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 5000 mAh का lithium ion battery 80 watt fast charger के साथ देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा type C charging port, type C headphone port भी देखने को मिल जाएगा।
इस मोबाइल के इन बॉक्स आपको एक 80 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक की सिक्योरिटी सिस्टम मिलेगा और 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट होने की वजह से ये बहुत ही फास्ट काम भी करेगा। ये मोबाइल दो कलर वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, एडेनियम ब्लू और क्लासिक ब्लैक। तो इन दोनों कलर्स में से आपको सबसे ज्यादा कौन सा कलर पसंद आए कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि आपके हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रियर कैमरा की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा देखने को मिलेगा। इसका जो प्राइमरी लेंस है वो है 50 मेगापिक्सल का और इसका एपर्चर है f1.88। इसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाएगा, यानी वीडियो उठाने के टाइम आपके हाथ थोड़ा बहुत कांप भी जाए तो आपके वीडियो स्टेबल रहेगा। और इस लेंस में सोनी IMX920 sensor का यूज किया गया है। इसके अलावा 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल जाएगा। इस लेंस के साथ भी सोनी IMX816 sensor का यूज किया गया है। और इसके अलावा और एक 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी देखने को मिल जाएगा। और इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में 4K video shoot कर सकते हैं। यानी इस मोबाइल में आपको तीन तीन 50 मेगापिक्सल का लेंस देखने को मिल रहा है और उसके साथ साथ सोनी IMX का सेंसर भी यूज किया गया है। यानी फोटो या वीडियो क्वालिटी इस मोबाइल में बहुत ही शानदार मिलने वाला है। यानी आप में से जो कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से या फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी करने के शौकीन है उसके लिए ये मोबाइल बहुत ही परफेक्ट होने वाला है। और सेल्फी कैमरा की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 50 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा भी देखने को मिल जाएगा। इसका एपर्चर है f2। इस कैमरे के साथ भी आप 30 फ्रेम पर सेकंड में 4K video shoot कर सकते हैं। यानी इस मोबाइल के रियर कैमरास के साथ साथ सेल्फी कैमरा में भी आपको बहुत ही अच्छा वीडियो या फोटो शूट करने का मौका मिल जाएगा। कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 5G, Wi-Fi 5 dual band, Bluetooth 5.3 और डुअल 4G VoLTE देखने को मिल जाएगा। प्रोसेसर के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको MediaTek Dimensity 8200 processor देखने को मिलेगा। ये एक 4 nm octa-core processor है और इसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है 3.1 गीगाहर्ट्ज। इसमें माली G610 MC6 GPU का यूज किया गया है। इस मोबाइल में आपको 5000 mAh का बैटरी मिल रहा है, उसके साथ साथ कर्व्ड AMOLED display देखने को मिल रहा है और 4 nm architecture में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर मिल रहा है। यानी बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको धमाकेदार मिलने वाला है। इसके अलावा हेवी मल्टीटास्किंग या हेवी रेगुलर डे यूज का काम आप इस मोबाइल के साथ फास्ट और स्मूथ तरीके से कर सकते हैं और हाई ग्राफिक्स का गेम भी आप इस मोबाइल के साथ हाई एंड सेटिंग्स पर स्मूथली खेल सकते हैं। और गेम खेलने के टाइम या मल्टीटास्किंग करने के टाइम आपके मोबाइल में हीटिंग का इशू ना हो, इसीलिए इस मोबाइल में ultra large smart cooling system दिया हुआ है। ये मोबाइल दो स्टोरेज वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, 8GB 256GB और 12GB 512GB। इसका रैम टाइप है LPDDR5X और इसका स्टोरेज टाइप है UFS 3.1। इसमें ओनली सिम कार्ड सपोर्ट करेगा। इस मोबाइल के 8GB 256GB variant का मार्केट प्राइस है 41,999 रुपीस और 12GB 512GB variant का मार्केट प्राइस है 46,999 रुपीस। इस मोबाइल में आपको 5.1K curved AMOLED display देखने को मिल रहा है, यानी डिस्प्ले का लुक बहुत ही शानदार होने के साथ साथ इसका वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस भी बहुत ही शानदार होने वाला है। और इसके अलावा इस मोबाइल में 50 मेगापिक्सल का जो ट्रिपल कैमरा आपको मिल रहा है, उसके साथ आपको बहुत ही शानदार पिक्चर या वीडियो क्वालिटी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा सेल्फी कैमरा भी इस मोबाइल में आपको बहुत ही शानदार मिलने वाला है और इस मोबाइल में आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस भी देखने को मिल रहा है। आपका हेवी मल्टीटास्किंग या हेवी रेगुलर डे यूज का काम या हाई ग्राफिक्स का गेम आप हाई एंड लेवल पर इस मोबाइल के साथ स्मूथ तरीके से खेल भी सकते हैं। तो आपको कैसा लगा ये मोबाइल, इस मोबाइल के बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करके जाना और ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।